हेलो फ्रेंड्स, तो आज का ये वीडियो एक डिमांडिंग वीडियो। तो मेरे पास एक भाई ने कमेंट किया था कि सर आप एंटी हिस्टामिन ड्रग्स जो आती हैं आप उनके बारे में वीडियो बनाइए। तो आज की वीडियो में बिल्कुल डिटेल में डिस्कस करने वाला हूँ एंटी हिस्टामिन ड्रग के बारे में। वैसे तो मैंने इस पर एक पिछला वीडियो बनाया है, मैंने उसमें आपको सारी एलर्जीज़ के बारे में बताया है, इसके कॉजेज़ के बारे में बताया और मैंने उसमें आपको कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट इंजेक्शन बताए जो कि आपकी रिएक्शन या कोई भी Drug Reaction कर जाती है या उसमें Allergy हो जाती है किसी भी प्रकार की, तो उस कंडीशन में वो इंजेक्शन काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होते हैं। और आज की वीडियो में बात करने वाले हैं कुछ ऐसी मेडिसिन के बारे में जिसको हम एंटीहिस्टामिन ड्रग भी कहते हैं। अगर आपने वो वाली वीडियो नहीं देखी है तो आप उसको जाके देख लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं Symptoms के बारे में कि अगर कोई भी Allergy हो जाती है तो उस कंडीशन में आपको क्या क्या Symptoms है वो देखने को मिल सकते हैं। वैसे तो Allergy भी काफ़ी प्रकार की होती है, लेकिन हम बिल्कुल यहाँ पर नॉर्मल चीज़ें यहाँ पे कवर अप करने वाले हैं। तो जो हमारा सबसे पहला सिम्टम वो हमारा स्नीजिंग, आपको छींकें आएंगी जो कि काफ़ी ज़्यादा जुकाम में होता है। फिर जो नेक्स्ट है वो हमारा इचिंग, आपकी बॉडी में जो रैशेस से पड़ जाएंगे, आपको खुजली भी काफ़ी ज़्यादा होगी, तो ये एक Symptoms होता है Allergy का। फिर जो नेक्स्ट है वो हमारा रनी नोइज। तो यहाँ पे देखिए ये ऐसा जुकाम में कंडीशन होती है क्योंकि वहाँ पे एक जो केमिकल वो रिलीज होता है, तो उस कंडीशन में यहाँ पे आपकी रनिंग नोज या स्नीजिंग जैसी कंडीशन है वहाँ पे प्रोड्यूस होती है, तो वो भी एक प्रकार की जुकाम की Allergy होती है। तो आपकी नाक भी बहेगी, ये भी एक बहुत बड़ा Symptoms होता है। फिर तो नेक्स्ट हमारा वॉमिटिंग और रैशेस के बारे में मैंने आपको बताया कि बॉडी पर रैशेस भी हो जाते हैं और उसमें इचिंग भी होती है और आपको वॉमिटिंग भी हो सकती है और आपको नौशिया जैसी कंडीशन भी क्रिएट हो सकती है। नौशिया क्या होता है, जैसे कि मैंने आपको काफ़ी सारी वीडियोस में बताया कि नौशिया मतलब जी मचलाना और वॉमिटिंग मीन्स उल्टी हो जाना, तो इन दोनों में काफ़ी बड़ा डिफरेंस है। लेकिन वॉमिटिंग है जब उल्टी हो जाती है, नौशिया जब जी मचलाना जैसा होता है लेकिन उल्टियाँ नहीं होती हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ा Symptoms होता है जो कि एक एनाफाइलैक्सिस वाली कंडीशन में रखा जाता है। फिर जो नेक्स्ट है वो हमारा स्वेलिंग, तो ये भी एक बहुत बड़ा जो रिएक्शन है वो होता है। तो यहाँ पे देखिए आपकी बॉडी में आपकी बॉडी में सूजन आएगी या एक पर्टिकुलर पार्ट में स्वेलिंग आ जाती है। तो खासकर देखा जाए कि अगर कोई भी ड्रग है वो रिएक्शन कर जाती है या किसी को भी Allergy हो जाती है तो उसको यहाँ पे होठों पे बहुत ही जल्दी स्वेलिंग आती है। तो ये देखिए ये भी एक बहुत बड़ा Symptoms होता है। तो ये थे कुछ प्रकार के Symptoms जो कि आपको नॉर्मली देखने को मिल सकते हैं। तो एंटीहिस्टामिन ड्रग की बात करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा कि आपको हमेशा कोई भी मेडिकेशन यूज़ करने से पहले डॉक्टर की एडवाइस ज़रूर ले लेनी चाहिए। तो जो सबसे पहली मेडिकेशन है वो हमारी Pheniramine, जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है और खासकर सभी लोग इसके बारे में जानते हैं, जो कि एविल के नाम से काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। तो ये भी एक प्रकार की एंटीहिस्टामिन ड्रग है जो कि आपके Allergy को रोकने में काफ़ी अच्छा काम करती है। तो इसके अंदर जो कॉम्बिनेशन होता है वो होता है इसके अंदर Pheniramine, जो कि अलग तरह की डोज में आता है। ये आपको पच्चीस एम जी में मिल जाता है, ये आपको पचास एम जी की डोज में भी मिल जाता है, जो कि जरूरत के अकॉर्डिंग पेशेंट को प्रिस्क्राइब किया जाता है। और ये ड्रग भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होती है और काफ़ी ज़्यादा यूज में भी लाई जाती है। तो ये भी आपकी एक प्रकार की एंटीहिस्टामिन ड्रग है जो कि आपकी Allergy को रोकने में और आपकी किसी प्रकार की रिएक्शन को रोकने में अगर कोई Drug Reaction कर जाती है तो उसमें इस टैबलेट का काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है।
जो नेक्स्ट ड्रग आती है वो होता है हमारी Cetrizine, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। ये भी आपकी Allergy में काफ़ी ज़्यादा यूज़ की जाती है और जो इसका यूज़ होता है वो रनी नोज़ में काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है, क्योंकि वो भी एक प्रकार की Allergy ही होती है। तो ये भी आपको अलग अलग ब्रांड इसको मैन्युफैक्चर कर दी है, लेकिन जो सबसे बेस्ट ब्रांड है वो आपको हमेशा अच्छे ब्रांड की ही खरीदनी है। ग्लैक्सो स्मिथ की खरीद सकते हैं आप, डॉक्टर रेड्डीज़ की खरीद सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा जो साल्ट है वो प्रोड्यूस करती है। तो ये जो टैबलेट है जो कि काफ़ी यूज़ में लाई जाती है, तो आप इसका भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आपको हमेशा डॉक्टर की एडवाइस लेनी चाहिए। और अगर हम बात करें इसके डोज की, तो अगर पेशेंट को ज़्यादा ही Allergy रिएक्शन हो रखी है तो उस कंडीशन में आप इसको दिन में तीन बार इजीली दे सकते हैं, नहीं तो आप दिन में दो बार इजीली खाना खाने के बाद इजीली प्रोवाइड करा सकते हैं। जो नेक्स्ट ड्रग आती है वो तुम्हारी लिवोसेट्रिजिन, जो कि एक Cetrizine की जो एडवांस फॉर्म हम इसको कह सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये जो ड्रग है जो कि लिवोरिड के नाम से और भी अलग ब्रांड है जो वनेल के नाम से भी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। तो इसके अंदर आपको लिवोसेट्रिजिन मतलब जो Cetrizine वाला साल्ट था इससे ये थोड़ा सा एडवांस होता है, लेकिन ये लो डोज में भी काफ़ी अच्छा काम करता है। तो ये जो टैबलेट है ये भी काफ़ी ज़्यादा यूज़ की जाती है आपकी Allergy वाली रिएक्शन में। तो ये टैबलेट भी काफ़ी ज़्यादा डॉक्टर्स को प्रिस्क्राइब भी करते हैं और काफ़ी ज़्यादा यूज़ में भी लाते हैं। और अगर हम बात करें इसकी डोज की, तो इसकी डोज भी आपको सुबह शाम दिन में दो बार खाना खाने के बाद ये टैबलेट लेनी होती है। तो अब जो नेक्स्ट ड्रग आती है वो हम आती है हमारी हाइड्रोक्सीजाइम, जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। तो ये भी उनसे काफ़ी ज़्यादा बेटर होती है, तो ये भी काफ़ी ज़्यादा यूज़ में लाई जाती है। तो इसके अंदर जो साल्ट है, जैसा कि मैंने आपको बताया हाइड्रोक्सीजाइम, जो कि आपको Atarax के नाम से मार्केट में इजीली मिल जाती है। तो ये जो टैबलेट जो कि टेन एम जी की डोज में आती है। अगर हम बात करें इसकी डोज की, तो आपको ये टेन एम जी की टैबलेट दिन में दो बार खाना खाने के बाद सुबह शाम लेनी होती है। तो अगर हम बात करें सबसे बेस्ट Allergy वाली टैबलेट की, तो वो है हमारी फेक्सोफेनाडिन टैबलेट, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है और काफ़ी कॉस्टली भी आती है अदर्स टैबलेट्स से। तो ये टैबलेट भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है, जो कि एलेग्रा के नाम से काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, जो कि अलग तरह की डोज में आती है। ये टैबलेट है जो कि आपको 120 ट्वेंटी एम जी मिल जाती है, 180 एम जी मिल जाती है, जो कि पेशेंट को जरूरत के अकॉर्डिंग प्रिस्क्राइब किया जाता है। अगर पेशेंट को काफ़ी ज़्यादा सीवियर कंडीशन है तो उस कंडीशन में वन एट्टी एम जी की डोज प्रिस्क्राइब की जाती है। अगर पेशेंट नॉर्मल कंडीशन में उसको थोड़ा बहुत Allergy रिएक्शन शो हो रहा है तो उस कंडीशन में ये टैबलेट सबसे बेस्ट मानी जाती है, जो कि 120 की डोज में आपको इजीली मिल जाती है। तो ये टैबलेट थोड़ी सी कॉस्टली जरूर आती है, लेकिन उन तो टैबलेट मैंने आपको बताया उनसे काफ़ी अच्छा काम करती है। तो अगर हम बात करें इसकी डोज की, तो आपको ये टैबलेट सुबह शाम दिन में दो बार खाना खाने के बाद लेनी होती है। अब जो ड्रग आ रही है वो हमारी सारी स्टेरॉइड्स होंगी, जो कि आपको डॉक्टर के एडवाइस पर लेनी होती है। तो ये जो स्टेरॉइड ड्रग होती है जो कि हमें इन्हीं Allergy वाली टैबलेट के साथ में लेनी होती है। जो सबसे पहली टैबलेट आती है वो होती है हमारे Betamethasone टैबलेट, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है और काफ़ी ज़्यादा प्रेस्क्राइब भी की जाती है आपकी Allergy वाली कंडीशन में। तो ये जो टैबलेट है जो कि बेटनीसोल के नाम से काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। तो अगर हम बात करें इसकी स्ट्रिप की, तो आपको 20 टैबलेट एक स्ट्रिप में मिल जाती है, जो कि आपको 12 से 13 रुपये में आपको ईजिली मिल जाती है। तो ये जो टैबलेट है जो कि आपको ग्लैक्सो स्मिथ कंपनी इसको मैन्युफैक्चर करती है, जो कि काफ़ी अच्छी कंपनी और ये टैबलेट भी काफ़ी यूज़ में लाई जाती है। तो ये जो टैबलेट है जो कि आपकी Allergy वाली कंडीशन में जो Allergy वाली टैबलेट है तो उसके साथ में ये दी जाती है, जो कि एक तरह की स्टेरॉइड टैबलेट है।
तो अब जो नेक्स्ट टैबलेट आती है वो होती है हमारी Dexamethasone टैबलेट, जो कि डेकाडॉन के नाम से काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। तो ये एक तरह का स्टेरॉइड टैबलेट है जो कि आपको हमेशा डॉक्टर की एडवाइस पर लेना होता है। ये हमें स्टेरॉइड क्यों दी जाती है? ये हमें स्टेरॉइड इसलिए दी जाती है क्योंकि जो हमारे टिश्यूज़ में स्वेलिंग हो जाती है Allergy वाली कंडीशन में, तो उसको ट्रीट करने के लिए स्टेरॉइड्स देना होता है। तो ये स्टेरॉइड काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होती है हमारी बॉडी को रिकवर करने में, तो इस वजह से ये जो स्टेरॉइड प्रिस्क्राइब की जाती है लेकिन पर्टिकुलर टाइम तक, और इसकी डोज बिल्कुल फिक्स होती हैं। तो अब जो नेक्स्ट टैबलेट आती है वो होता है हमारी Prednisolone टैबलेट, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है, जो कि आपको मार्केट में इजीली मिल भी जाती है। अलग अलग कंपनी इसको मैन्युफैक्चर करती है, लेकिन अगर हम बात करें इसकी बेस्ट कंपनी की, जो कि ओमनाकॉर्डिल के नाम से आपको इजीली मिल जाती है, जो कि मैकलियोड्स कंपनी इसको मैन्युफैक्चर करती है। लेकिन ये जो टैबलेट है ये भी अलग तरह की डोज में आती है, ये आपको फाइव एम जी में मिल जाती है और टेन एम जी में मिल जाती है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि पेशेंट की कंडीशन के अकॉर्डिंग इसको प्रिस्क्राइब की जाती है, और पेशेंट को कोई सीवियर कंडीशन है तो उस कंडीशन में जो टेन एम जी की डोज है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। तो ये जो टैबलेट है जो कि काफ़ी अच्छा जो रिजल्ट है वो शो करती है आपकी Allergy वाली कंडीशन में, तो ये टैबलेट भी काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब की जाती है। तो अब जो नेक्स्ट टैबलेट आती है वो होती है हमारी मिथाइल प्रेडनिसोल टैबलेट, जो कि आपकी जो मैंने आपको ऊपर बताई थी ओमनाकॉर्टिल टैबलेट, जिसके अंदर आपको प्रेडनिसोल जैसा साल्ट मिल जाता है। ये उसका एडवांस फॉर्म होता है क्योंकि इसके अंदर आपको मिथाइल ग्रुप भी मिल जाता है, जो कि आपके Allergy वाली कंडीशन में काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होता है। लेकिन इसमें प्लस पॉइंट ये है कि लो डोज पे भी ये काफ़ी अच्छा काम करती है। तो अगर हम बात करें इसकी डोज की, तो ये भी अलग तरह की डोज में आती है, फोर एम जी में आती है, एट एम जी में आती है और आपको इजीली मिल जाती है। तो ये जो टैबलेट है काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब भी की जाती है, तो जो कि आपको मेड्रॉल के नाम से आपको इजीली मिल जाती है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये एक एडवांस फॉर्म है ओमनाकॉर्टिल की, तो ये लो डोज में भी काफ़ी अच्छा काम करती है। तो अब जो नेक्स्ट ड्रग आती है वो होती है हमारी डेफ्लेजाकॉर्ट, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल ड्रग है। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा यूज में लाई जाती है। तो ये जो स्टेरॉइड है सबसे बेस्ट स्टेरॉइड माना जाता है Allergy वाली कंडीशन में, तो ये काफ़ी सारे डॉक्टर्स को प्रिस्क्राइब भी करते हैं सीवियर वाली कंडीशन में। तो ये टैबलेट भी काफ़ी यूज में लाई जाती है, जो कि एक तरह की स्टेरॉइड है, जैसा कि मैंने आपको बताया है। तो ये थी कुछ प्रकार के टैबलेट्स और मेडिसिन हम कह सकते हैं जो कि आपकी Allergy वाली कंडीशन में काफ़ी ज़्यादा यूज में लाई जाती हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेशन काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसे न्यू अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि मैं अगली वीडियो किस टॉपिक पर लाऊं ताकि आपको और नई जानकारी मिल सके। और मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगा कि मैं आपके डिमांडिंग टॉपिक पर ही वीडियो अपलोड करूं।